हर एक पौधे का अपना अपना एक सीज़न होता है और सीज़न के हिसाब से कई सारे पौधे नर्सरियों में मिलते भी हैं। फ़िलहाल अभी विंटर सीज़न की शुरुआत हो चुकी है तो ऐसे में सर्दियों के पौधे नर्सरीज़ में धड़ल्ले से बिक रहे होंगे। लेकिन फ्रेंड्स, क्या आपने कभी सोचा है कि ये पौधे क्या प्राइस में मिलते हैं? जो हमारे पुराने फ्रेंड्स हैं उनको तो काफ़ी अच्छे से पता होगा जो gardening करते हैं, बट जो नए फ्रेंड्स हैं जिन्होंने पहली पहली बार gardening की शुरुआत की है लेकिन उनको इस पौधे के बारे में जानकारी नहीं होती है और नर्सरी वाले मन माफिक दाम उनसे वसूल लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की अपनी वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे ही पौधे दिखाऊंगा, सर्दियों के कुछ कुछ ऐसे पौधे के बारे में बताऊंगा जो नर्सरीज़ में मात्र बीस-बीस रुपए में मिल जाते हैं और कई-कई जगह पर तो इनकी छोटी-छोटी पौध या सैपलिंग भी मिल जाती हैं जो कि दस रुपये गड्ढे के हिसाब से मिलती हैं और गड्ढे में कई सारे पौधे होते हैं। तो इन्हीं सब पौधों के बारे में आज आपसे मैं शेयर करूंगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप अभी तक चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि इसी तरीके की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको आगे भी मिलते रहें और इतनी अच्छी अच्छी जानकारी मैं आपके साथ आगे भी शेयर कर सकूं। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सर्दियों के पौधे में जो सबसे सस्ता और अच्छा प्लांट मैं आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ सबसे पहले वो होता है हमारा एक कॉक्सकॉम का प्लांट। ये देख सकते हैं आप कितने सुंदर सुंदर इसके फ्लावर होते हैं और बंच में फ्लावरिंग करते हैं। फ्लावर का कलर काफ़ी ज़्यादा सुंदर होता है, मजेंटा कलर के इसके फ्लावर्स आते हैं और इस तरीके के पौधे आप नर्सरी में मात्र बीस-बीस रुपए में खरीद सकते हैं। क्योंकि ये सीजनल फ्लावर्स होते हैं, सीज़न पर ही खिलते हैं, ये पूरे विंटर आपके गार्डन में बना रहेगा और इस तरीके से बंच में फ्लावरिंग ये प्लांट्स करता ही रहेगा। तो ये सीजनल फ्लावर होने की वजह से ये मात्र आपको बीस-बीस रुपये में मिल जाएंगे और कहीं-कहीं पर तो इससे सस्ते भी आपको मिल जाएंगे। और कई जगह पर ये गड्डियों में भी मिलते हैं, यानी कि दस-दस रुपये में गड्डी मिलती है जिसमें कई सारे पौधे होते हैं। हालांकि ये जितने भी प्लांट आप सामने देख रहे हैं ये सारे ही प्लांट्स मेरे अपने घर पर बिल्कुल फ्री में ग्रो हुए प्लांट्स हैं, यानी कि मैंने नेक्स्ट ईयर जो सीड लगाए थे उन, उन्हीं से प्लांट बन करके कई सारे सीड यहाँ वहाँ गिर करके काफ़ी ज़्यादा पौधे बन गए हैं। ये दो तीन वैरायटीज़ में आते हैं। ये इसकी देसी वाली वैरायटी है जो कि काफ़ी ज़्यादा हाइट लिए हो जाती है, देख सकते हैं आप। और एक आती है इसकी ये ड्रॉप वाली वैरायटी जो कि हाइब्रिड वाली होती है। तो ये इस तरीके से छोटे-छोटे गमलों में ही फ्लावरिंग करते रहते हैं और ये भी मात्र बीस-बीस रुपये में आपको मिल जाएंगे। तो अगर आप नर्सरी जाने का मन बना रहे हैं, सर्दियों के पौधे खरीदने चाहते हैं तो इस तरीके के पौधे आप मात्र बीस-बीस रुपये में अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स, अगला जो पौधा मैं आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ, हालांकि ये फ्लावरिंग तो नहीं करता है बट इसकी पत्तियों का जो कलर होता है वो आपके गार्डन में काफ़ी ज़्यादा कलर्स ऐड करता है। इसका नाम है फ्रेंड्स ऑल्टरनेलेंथरा। बहुत ही ज़्यादा सुंदर इसकी पत्तियाँ होती हैं और ये भी कई सारे कलर वैरायटीज़ में आते हैं। इसकी नॉर्मल ग्रीन वाली वैरायटी भी आती है जो कि आजकल काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती हैं। फिलहाल मेरे पास इसकी ये वेरिएशन वाली है जो कि विंटर आने के साथ साथ में आप सामने देख सकते हैं पत्तियों का कलर काफ़ी ज़्यादा रेडिश सा हो गया है और ये थोड़े समय बाद पूरे ही रेड हो जाएंगे। ये पौधा भी आप मात्र ट्वेंटी रुपीज़ में नर्सरी से ख़रीद सकते हैं। हालांकि मैंने तो इसको पंद्रह रुपये में ही ख़रीदा था, लेकिन अगर आपको कहीं से मिल नहीं रहा है तो आप इसको 10-15 या फिर छोटी-छोटी कटिंग से भी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। ये भी मात्र बीस-बीस रुपये में आपको कहीं पर भी मिल जाएगा। तो विंटर का काफ़ी खूबसूरत सा पौधा होता है। हालांकि ये पूरे साल आपके गार्डन में बना रहेगा, लेकिन विंटर में इस तरीके से इसमें कलर्स आ जाते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा सुंदर और कलरफुल आपके गार्डन को बनाते रहेंगे। तो इस पौधे को भी आप मात्र ट्वेंटी रुपीज़ में नर्सरी से खरीद सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स सर्दियों का एक और खूबसूरत पौधा मैं आपके साथ में शेयर करूंगा। ये भी बहुत ही सस्ते में आपको मिल जाएगा। हमारे यहाँ पर तो नहीं मिलते, लेकिन शायद कहीं पर ये गड्ढियों में भी मिल जाते हैं। जो कि थोड़ी सी अच्छी नर्सरी होती है वहाँ पर ये गड्ढियों में प्लांट्स मिल जाते हैं। ये हैं फ्रेंड्स गिलार्डिया के पौधे। हालांकि ये प्लांट्स पूरे ही साल आपके गार्डन में बना रहेगा, भर भर के फ्लावरिंग करता ही रहता है और कई सारे कलर वैरायटीज़ में आते हैं। लेकिन मेरे पास ये सिर्फ पाँच से छः कलर ही हैं और बहुत ही सुंदर फ्लावरिंग करते रहते हैं। इन सभी पौधे मेरे अपने आप से ग्रो हुए हैं, मैंने इनको नहीं लगाया है क्योंकि मेरे मदर प्लांट जो थे उनके सीड यहाँ वहाँ गिर करके आस पास के कई सारे गमलों में गिर गए थे और बहुत सारे प्लांट इसके बन करके रेडी हो चुके हैं। तो इस पौधे को भी आप अभी नर्सरी से खरीद सकते हैं और अगर आप खरीदना चाहते हैं तो मात्र बीस-बीस रुपये में भी आपको इसके पौधे मिल जाएंगे। बहुत ही सुंदर ये पौधे भी फ्लावरिंग करते हैं। तो इस तरीके के पौधे भी आप मात्र बीस-बीस रुपये में अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं और अपने गार्डन को खूबसूरत और कलरफुल बना सकते हैं। उसके बाद विंटर का सबसे खूबसूरत सा पौधा मैं आपके साथ में शेयर करने जा रहा हूँ फ्रेंड्स, वो होता है हमारा एक गुलदाउदी, क्राइजेंथेमम और सेवंती के नाम से भी इस पौधे को जानते हैं। ये भी बहुत ही ज़्यादा सुंदर पौधा होता है और बीस-बीस रुपये में मात्र मिल जाता है। हमारे यहाँ पर इतनी अच्छी नर्सरीज नहीं है, इसलिए मुझे ये थर्टी फाइव रुपीज़ में मिला था, लेकिन कई सारी जगह पर मैंने देखा है कि ये बीस-बीस रुपये में भी मिल जाते हैं। तो आप भी इस पौधे को खरीद करके अभी अपने गार्डन में ऐड कर लीजिए, क्योंकि ये आगे आने वाले समय में भर भर के फ्लावरिंग करने वाला है। परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट होता है और एक बार खरीदने के बाद सालों साल आपके गार्डन में बना रहेगा और इसकी जो जड़ें होती है वहाँ से ढेर सारे पौधे अपने आप से निकलते ही रहते हैं और भर भर के बंच में फ्लावरिंग करता है। लगभग तीन चार पौधे इसके मेरे पास भी हैं, कई सारे थे लेकिन गर्मियों में सारे कुछ ख़राब हो गए, तो इस बार मैंने इनको दोबारा से ऐड किया है। तो गुलदाउदी के पौधे भी आप इस समय ला करके लगा सकते हैं, जो मात्र बीस-बीस रुपये में या फिर इससे भी सस्ते में मिल जाएंगे आपको। तो इन पौधे को ला करके आप अपने गार्डन की खूबसूरती में चार चांद लगा सकते हैं और अपने Winter garden को कलरफुल बना सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स आप ये इस खूबसूरत से पौधे को भी लगा सकते हैं, जिसको बालसम या हिंदी में गुल मेहंदी के नाम से भी जानते हैं। बहुत ही सुंदर इसके भी फ्लावर आते हैं, देख सकते हैं आप। ये मेरा पिंक कलर वाला प्लांट है और ये भी मात्र बीस-बीस रुपए में आपको नर्सरी से मिल जाएगी। छोटी-छोटी पौध भी इनकी आपको मिल जाएगी। तो इस समय इस प्लांट को भी आप खरीद सकते हैं। ये भी विंटर का ही फ्लावरिंग प्लांट होता है, जो कि विंटर में भर भर के फ्लावरिंग करता रहता है और काफ़ी अच्छे से चलता भी रहता है। ये मेरा सबसे पहले लगाया हुआ प्लांट था जो अब फ्लावरिंग पर आ चुका है और इसके कई सारे सीड मैंने अब भी डाले हैं जो कि मेरे पीछे वाले गार्डन में रखे हुए हैं। जब उनमें फ्लावरिंग होगी तब वो भी मैं आपके साथ में ज़रूर शेयर करूँगा। तो इस तरीके के बालसम के पौधे भी आप ला करके लगा सकते हैं, बहुत सारे कलर में आते हैं और डबल पेटल में भी आते हैं। तो कोई भी कलर वैरायटी के मात्र बीस-बीस रुपये में अपने गार्डन में इनको लगा सकते हैं।
विंटर का अगला फ्लावरिंग प्लांट होता है फ्रेंड्स ये कॉस्मोस। ये भी बहुत ही सुंदर सुंदर फ्लावरिंग करता रहता है। देख सकते हैं आप कितने ज़्यादा सुंदर इसके फ्लावर्स आ रहे हैं। ये मेरा डबल पेटल वाला प्लांट है और इसमें एक आता है लेमन कलर और एक आता है पिंक कलर, वो भी मेरे पास लगे हुए हैं। मैंने अभी भी उनके सीड ग्रो किए हैं तो काफ़ी अच्छे पौधे भी बनाए हैं। तो ये देखिए काफ़ी पहले लगा हुआ प्लांट था, बहुत बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग कर चुका है और अभी भी इसमें फ्लावर्स आ रहे हैं। तो इस तरीके के पौधे भी आप मात्र दस दस रुपये में ले सकते हैं, क्योंकि ये जो पौधे होते हैं बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाते हैं। एक बार फ्लावरिंग आने के बाद में इसके सीड बनते हैं ढेर सारे, जो यहाँ वहाँ गिर करके काफ़ी ज़्यादा पौधे आपके गार्डन में बना करके रेडी कर देंगे। तो इस तरीके के पौधे भी आप मात्र 10 से 20 रुपये में अपने गार्डन में ऐड करके अपने विंटर गार्डन को खूबसूरत बना सकते हैं। फ्रेंड्स, गेंदे के बिना तो विंटर गार्डन की कल्पना भी नहीं की जा सकती है। गेंदे के पौधे के बिना आपका विंटर गार्डन बिल्कुल ही अधूरा है। तो आप कोई भी गेंदे की वैरायटी ला करके अपने गार्डन में ग्रो कर सकते हैं। ये भी मात्र दस दस रुपये में पूरी पूरी गड्डियाँ मिल जाएंगी, जिसमें 10 से 15 प्लांट आपको मिल जाएंगे। हालांकि ये तो मैंने फ्री में ही ग्रो किए हैं अपने यहाँ घर के सीड से। तो फ्रेंड्स, ये आप सामने देख सकते हैं, ये मेरा जाफरी गेंदा है, जो कि बिल्कुल ड्रॉप छोटे छोटे फ्लावर्स इसमें आते हैं इस तरीके से, बिल्कुल छोटे छोटे, और बहुत ही भर भर के फ्लावरिंग करता रहता है। एक आता है इसमें लड्डू गेंदा, बहुत ही खूबसूरत, वो भी खिलता रहता है। कई सारे कलर पेटल्स में आते हैं, लेमन कलर, ऑरेंज कलर, हल्का पीला, बहुत सारे कलर में आते हैं। तो कोई भी कलर वैरायटी की इस तरह प्लांट्स ला करके अपने गार्डन में ग्रो कर सकते हैं। बहुत ही सुंदर फ्लावरिंग करते रहेंगे और काफ़ी ज़्यादा कलरफुल आपके गार्डन को बनाते रहेंगे। हमिंग बर्ड्स, बीज, इस तरीके के जो होते हैं उनको काफ़ी ज़्यादा अपनी ओर अट्रैक्ट करते हैं। तो गेंदे के प्लांट्स को ला करके अपने गार्डन में लगाना इस समय बिल्कुल भी मत भूलिएगा। उसके बाद फ्रेंड्स, अगला जो विंटर का फ्लावरिंग प्लांट मैं आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ वो है हमारा एक क्रैनबेरी हिबिस्कस। ये भी विंटर में बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है। सुंदर सुंदर फूलों के साथ साथ में बहुत सुंदर इसकी पत्तियां भी होती हैं। अगर फ्लावरिंग भी नहीं होती है आपके प्लांट्स में तो आप इसकी पत्तियों से भी अपने गार्डन को रंगीन बना सकते हैं। ये मेरा एक छोटा सा पॉली बैग में ही लगा हुआ प्लांट है, सिंगल प्लांट है। और आप सामने देख सकते हैं कितने अच्छे इसके फ्लावर ब्लूम हो रहे हैं। फ्लावर का साइज़ भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, बहुत सारी कलियाँ भी यहाँ पर बन रही हैं। और एक फ्लावर यहाँ पर आया हुआ था कल, वो भी मेरा स्पेंड हो चुका है, लेकिन इस तरीके के फ्लावर्स इसमें आते ही रहते हैं। तो क्रैनबेरी हिबिस्कस के प्लांट को भी आप ला करके लगा सकते हैं। 20 से 25 या फिर ज़्यादा से ज़्यादा 30 रुपये में आपको ये किसी भी नर्सरीज में मिल जाएगा। तो इस तरीके के पौधे भी ला करके आप अपने विंटर गार्डन को खूबसूरत बना सकते हैं। फ्रेंड, विंटर सीजन में कैलेंचो भी भर भर के खिलते हैं। देसी वाले, हाइब्रिड वाले, कोई भी वैरायटी के ला करके आप लगा सकते हैं। ये आप सामने देख सकते हैं, ये सारे मेरे रेड कलर के फ्लावरिंग वाले प्लांट हैं। अ, मेरा मदर प्लांट काफ़ी बड़ा हो चुका था तो उसकी कटिंग से मैंने रेनी सीजन में यहाँ पर लगा दी थी। और अब आप सामने देख सकते हैं कितने ज़्यादा प्लांट इसके बन करके रेडी हो चुके हैं। इन सभी को मैं सेपरेट करने वाला हूँ अलग-अलग गमले में। तो बहुत सारे प्लांट मेरे बन जाएंगे और काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग भी करेंगे। कई सारे कलर्स में आते हैं, ऑरेंज, पिंक, रेड और मेजेंटा, काफ़ी सारे कलर्स इसमें आते हैं। तो कोई भी कलर वैरायटी के कलेंचो के प्लांट्स ला करके आप लगा सकते हैं। देसी वाला भी है मेरे पास, तो छोटी-छोटी कटिंग से आसानी से ग्रो हो जाते हैं। और देसी वाले तो आपको बीस-बीस रुपये में मिल जाएंगे, हाइब्रिड वाले थोड़े से महंगे मिलेंगे। तो जैसी आपकी चॉइस हो आप उस तरीके के प्लांट्स ला करके अपने गार्डन में कैलेंचो के लगा सकते हैं।
फ्रेंड्स, जीनिया भी विंटर का बहुत ही खूबसूरत सा फ्लावरिंग प्लांट होता है। छोटे छोटे कई सारे रंग के इसमें फ्लावर ब्लूम होते हैं। तो इस तरीके के प्लांट्स को भी आप मात्र बीस बीस रुपये में नर्सरी से खरीद सकते हैं। मैंने अभी कुछ दिन पहले ऑनलाइन सीड्स मंगाए थे और उन्हीं सीड्स को मैंने ग्रो किया था। तो ये देख सकते हैं आप, इनका रिजल्ट काफ़ी अच्छा आया है और काफ़ी अच्छे इसमें प्लांट्स भी ग्रो हो गए हैं। अब ये रिपोर्टिंग के लिए तैयार हैं, लेकिन मेरे पास मिट्टी नहीं है तो मैं इनको अभी रिपोर्ट नहीं करने वाला हूँ। कुछ समय बाद में रिपोर्ट करूँगा, तब भी मैं आपके साथ में ज़रूर शेयर करूँगा। तो इस तरीके के प्लांट्स यानी कि बहुत ही सुंदर सुंदर से पौधे आप भी अपने गार्डन में लगा सकते हैं और अपने गार्डन को खूबसूरत और रंगीन बना सकते हैं जीनिया के पौधे लगा करके। फ्रेंड्स, पिटूनिया भी बहुत ज़्यादा अच्छी फ्लावरिंग करता है, काफ़ी हैवी फ्लावरिंग के प्लांट करता है। पिटूनिया के फ्लावर्स भी आप इस समय ला करके लगा सकते हैं अपने गार्डन में, जो कि बहुत ही ज़्यादा सुंदर होते हैं। ये देखिए, मैंने कुछ समय पहले काफ़ी सारे सीड्स लगाए थे जो कि सारे कुछ जर्मिनेट हो गए हैं। अब जैसे थोड़े बड़े हो जाएंगे सभी को मैं अलग से किसी गमले में सेपरेट कर दूंगा और कई सारे कलर्स में आते हैं, रंग बिरंगी वैरायटीज़ के काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगते हैं और बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव आपके गार्डन को बनाते रहते हैं। विंटर गार्डन में अगर आपने अपने गार्डन में पिटूनियाज़ को नहीं लगाए हैं तो आपका विंटर गार्डन बिल्कुल ही अधूरा है। तो पिटूनिया के पौधे भी आप मात्र बीस बीस रुपये में किसी भी नर्सरी से खरीद करके अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने कुछ गजानिया के पौधे भी लगा रखे हैं, बहुत ही सुंदर ये भी फ्लावरिंग करते हैं और काफ़ी अच्छी इसमें फ्लावरिंग होती रहती है। विंटर गार्डन को भी आपको काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत बनाता रहता है। यहाँ पर मैंने कुछ डहेलिया के प्लांट्स लगाए थे, वो भी मेरे रिपोर्टिंग के लिए तैयार हैं। तो ऐसे करके आप कई सारे पौधे लगा सकते हैं। विंटर में बहुत ही ज़्यादा सुंदर ये पौधे फ्लावरिंग करते हैं। कई सारे पौधे के बीज मैंने भी लगा रखे हैं, जिनको भी मुझे सेपरेट करना है, ये रिपोर्टिंग के लिए तैयार हैं। जब भी मैं इनको रिपोर्ट करूँगा आपके साथ मैं ज़रूर शेयर करूँगा। और फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी पौधे दिखाए हैं सारे कुछ आपको बीस बीस रुपये में आसानी से मिल जाएंगे किसी भी नर्सरीज़ में, चाहे आप विलेज एरिया में रहते हो चाहे आप इंडस्ट्रियलिस्ट एरिया में रहते हो, बीस बीस रुपये में आपको सारे कुछ पौधे बहुत ही आसानी से मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी इन्फॉर्मेशन कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ में ज़रूर शेयर कीजिएगा, ताकि वो भी अपने विंटर गार्डन में इस तरीके के खूबसूरत फूलों वाले पौधे को मात्र बीस बीस रुपये में अपने गार्डन में ऐड कर सकें और नर्सरी वाले की ठगी का शिकार होने से बच जाएँ। तो फ्रेंड्स, वीडियो जरा सी भी अच्छी लगे तो please do like, share, comment and subscribe to our YouTube channel in which Aman terrace garden. धन्यवाद।